सर मुझे ना बहुत सारा पैसा कमाना है। जैसे मैंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में सुना है, हम माइंड में सोचते रहते हैं, पैसा माइंड में दिखता रहता है, बट पैसा आ नहीं पा रहा है हाथ में।
हाँ, आ नहीं रहा है।
तो उसके मतलब कैसे आएगा वो, कैसे आएगी मतलब हाथ में जो हम सोच रहे हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन के थ्रू पैसा।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है निशी। निशी के क्वेश्चन ये है कि पैसा कमाना है, करोड़ों रुपए कमाने हैं, और सुना है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है क्या? हाँ, काम करता है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन एक साइंस है, उसके ऊपर एक बुक भी बनी हुई है, वीडियो भी बनी हुई है, आपने देखा होगा, बहुत सारे लोगों ने देखा है। बट उसके अंदर जो साइंस है ना, वो अधूरी साइंस है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको उसकी पूरी साइंस का एक हिंट देता हूं। मेरे लिए काम कर रहा है लॉ ऑफ अट्रैक्शन। आपने जो पढ़ रखा है या आपने जो पढ़ रखा है आपके साथ काम नहीं करेगा, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जो मिसिंग में हैं, जो हिडन है। मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूं, आपको समझ में आ जाएगा, है ना।
हाँ जी।
आप ऐसा समझ लो, जैसे लॉ ऑफ अट्रैक्शन का मतलब समझाता हूं। मान लो एक मैग्नेट है, तो जैसे मैग्नेट है, अब ये मान लो लोहा है, अगर ये मैग्नेट है इसके अंदर, तो ये वैसी चीजें आपकी खींच लेगी। आप ऐसा समझ लो, आपका जो माइंड है, आपका माइंड भी एक तरीके का मैग्नेट है। जैसे थॉट्स होंगे, जैसा विजुअलाइजेशन करोगे, वैसी चीजें आ जाएंगी। पर जैसे अभी आपने बोला आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन यूज करते हो, 24 घंटे में से कितनी देर के लिए?
यस सर, हाँ जी सर। 1 आवर 2 our जब वो थोड़ा सा।
1 आवर 2 our भी नहीं होता, 5-7 मिनट के लिए होता है।
हाँ जी। हाँ मतलब हाँ। 5।
बाकी जो है 99% जो है आपका, उसका अपोजिट करते हो आप। बाय डिफॉल्ट जो हमारा माइंड है वो 24 घंटे चल रहा है, और एक दिन में 50, 60, 70 हजार थॉट्स आते हैं।
हम्म।
ये जब आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन को लगाते हो तो वो थोड़ा सा विजुअलाइजेशन किया, अरे वो 5 से 10 मिनट किया, कभी 2 महीने में याद आ गया तब किया। बाय डिफॉल्ट जो चल रहा है एक्चुअली लॉ ऑफ अट्रैक्शन उसके हिसाब से आएगा आपकी लाइफ में।
ठीक।
ये समझे? दिमाग 24 घंटे चल रहा है, विचार 24 घंटे चल रहे हैं, उससे एनर्जी उठ रही है। सो बाय डिफॉल्ट आपके दिमाग में बढ़िया चीजें आए तो बाय डिफॉल्ट बहुत सारी चीजें आप अट्रैक्ट करोगे। मेरी बात समझ में आ रही है, है ना?
हाँ जी। हम्म।
सो लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्यों काम नहीं करता है? क्योंकि आप सिर्फ 5-7 मिनट के लिए यूज करते हो। 99% आपके दिमाग में गार्बेज चलता है, और वो जो गार्बेज चलता है उसके बारे में थोड़ा साइंस समझाता हूँ आपको मैं। 3 चीजें होती हैं निशी। एक होता है फोरग्राउंड। फोरग्राउंड मतलब जो हमारे आउटर वर्ल्ड में चीजें जिनकी कि हम लोग वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक पैसा आ सकता है वीडियो रिकॉर्डिंग में, घर आ सकता है, आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो आ सकता है, आप बहुत फेमस हो गए आ सकता है।
हम्म।
फोरग्राउंड मतलब जिसकी रिकॉर्डिंग हो सकती है कैमरे में।
पहला। दूसरा होता है मिड ग्राउंड। मिड ग्राउंड मतलब यहाँ पे थॉट्स जो 24 घंटे चल रहे हैं। ये बात समझ में आ रही है? सो जैसा मिड ग्राउंड होगा, जैसे थॉट्स होंगे, लॉ ये कहता है वैसा फोरग्राउंड होगा। पर मिड ग्राउंड में क्या है, नॉन स्टॉप 24 घंटे ऑटोमेटिक थिंकिंग चल रही है, इसके आपका कंट्रोल नहीं है। एक मिड ग्राउंड के नीचे एक मैं बोल रहा हूं नई टर्म दे रहा हूं, उसको बोलते हैं बैकग्राउंड। बैकग्राउंड का मतलब समझाता हूं आपको। हमारी ना आंखों के आगे चश्मे लगे होते हैं, आंखों के आगे नहीं एक्चुअली दिमाग के आगे चश्मे लगे होते हैं, वो दिखाता हूँ। एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ लॉ ऑफ अट्रैक्शन का। मान लो आप और मेरे बीच में बड़ा अच्छा रिलेशनशिप है, हम दोनों बड़े फ्रेंड्स हैं।
यस।
रिलेशन बैकग्राउंड में क्या है, हम लोग, आप मेरे पास आए और आपने मुझसे कुछ पैसा मांगा और मैंने आपको दे दिया।
हाँ जी। फ्रेंड्स हैं। दे दिया।
तो बैकग्राउंड में क्या था, फ्रेंडशिप है, रिलेशनशिप अच्छा है, निशी ट्रस्टवर्दी है।
फ्रेंडशिप। हाँ जी। हम्म।
मिड ग्राउंड में क्या है, अरे निशी ने पैसा मांगा, ये तो दोस्त है अपनी, इसको क्या दिक्कत है, कब दे देगी?
दे दे।
तूने बोला 2 महीने में। आपने 2 महीने बाद आपने पैसा नहीं दिया और आप मुकर गए। अब निशी के बैकग्राउंड में क्या आ गया, मतलब मेरे बैकग्राउंड में क्या आ गया, निशी झूठी है,
झूठी है, हाँ। चेंज हो गया थॉट।
चेंज हो गया थॉट, झूठी है। अब बैकग्राउंड में क्या है, निशी झूठी है। अब निशी अगली बार मेरे पास आई और इसने कुछ मांगा, तो मिड ग्राउंड में क्या आएगा, ए झूठी, ऑटोमेटिक आ रहा है, उसमें मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
बैकग्राउंड का मतलब समझ में आ रहा है? मान लो आपने समझ में आ रहा है ना, और झूठी, और फोरग्राउंड में क्या होगा, मैं आपको पैसा नहीं दूंगा।
हम्म। तो
एक्शन वैसे ही होंगे, फोरग्राउंड में वही होगा जो मिड ग्राउंड है, मिड ग्राउंड में क्या होगा जैसे बैकग्राउंड है। आपके बैकग्राउंड में मनी से रिलेटेड इतनी नेगेटिव थिंकिंग भरी हुई है, उसकी बैकग्राउंड से उठ के मिड ग्राउंड के थॉट्स चल रहे हैं, नेगेटिव थॉट्स आएंगे। 24 घंटे तो नेगेटिव है, 24 घंटे तो डिसएम्पावरिंग है, 24 घंटे तो घटिया है, 15 मिनट लगा भी दिया तो क्या फायदा होगा, वो जो ऑटोमेटिक है, समझ में आ रहा है? सो बैकग्राउंड, एक और एग्जांपल देता हूँ। मान लो निशी ने कोई बिजनेस किया और बिजनेस करा और उसमें कुछ नुकसान हो गया।
हम्म।
आपने क्या बोला, बिजनेस करना बड़ा मुश्किल है, बिजनेस करना बड़ा डिफिकल्ट है, बिजनेस करना बड़ा रिस्की है। ये कहाँ बैठ गया, ये बैठ गया आपके बैकग्राउंड में। अब अगली बार कोई आपके पास आया, उसने बिजनेस प्रपोजल दिखाया और मैं भी बड़ा अच्छा बिजनेस है, मिड ग्राउंड में क्या आएगा, भैया मुझे नहीं करना, रिस्की है। अब ऑटोमेटिक क्या चीज अट्रैक्ट करोगे, रिस्क।
रिस्क।
बिजनेस में जाओगे नहीं ना, अब तो दिमाग के आगे दीवार लग गई ना आपके, तो आप उस डायरेक्शन में जाओगे ही नहीं, तो ना आपके थॉट्स वैसे होंगे। अब आपकी फीलिंग कैसी है, मुझे नहीं करना, मरवा दो जाऊंगा मैं लगा रहा भैया।
डर लग रहा है।
तो आपका मिड ग्राउंड कैसा होगा? जैसा बैकग्राउंड है। सो आपको चेंज क्या करना है?
बैकग्राउंड।
बैकग्राउंड चेंज हो गया, पॉजिटिव बैकग्राउंड आ गया, पॉजिटिव बिलीफ्स अबाउट मनी आ गए, मनी कमाना आसान है, मनी जल्दी से कमाया जा सकता है, मैं सुपर रिच बनूंगा, मैं इंटेलिजेंट हूं, ये बैकग्राउंड है। तो मिड ग्राउंड में कैसे आएंगे? वैसे थॉट्स आएंगे। जैसे थॉट्स आएंगे अब ऑटोमेटिकली एनर्जी उठेगी, वाइब्रेशंस उठेंगी और वैसी चीजें आपकी लाइफ में।
होती रहेंगी।
समझ में आ गया? खेल कहाँ का है? बैकग्राउंड का है।
बैकग्राउंड का।
सो निशी, इसका मतलब आपको बैकग्राउंड चेंज करोगे तो फोरग्राउंड में ऑटोमेटिक थॉट्स आएंगे, फोरग्राउंड्स में ऑटोमेटिक थॉट्स और इमोशंस आएंगे, तो आउटर वर्ल्ड मतलब फोरग्राउंड में आपको ऑटोमेटिक रिजल्ट्स मिलेंगे। सो कहाँ काम करना है? बैकग्राउंड में। बैकग्राउंड में वैसे तो पूरी लंबी चौड़ी साइंस है, पर मैं आपको एक टिप दे देता हूं। टिप ये है कि I am के आगे आप जो भी लगाते हो वो आपका बैकग्राउंड बन जाता है। आपने बोला I am very rich, I am very rich, background में क्या बन गया?
Rich, very rich.
Rich. I am, I am. आपने बोला बैकग्राउंड में बोला I am very intelligent, तो बैकग्राउंड में क्या बन गया? I am intelligent. या आपके बैकग्राउंड बोला I am a very very powerful businessman, तो बैकग्राउंड में क्या बन गया?
I am a powerful business.
businessman. अब मान लो कोई बिजनेस प्रपोजल आएगा तो आप ये नहीं बोलो बर्बाद कर रहा हूँ छोड़ दो। अब आपके ऑटोमेटिक थॉट्स आएंगे, इससे मैं बिजनेस कैसे निकाल सकता हूँ, इसमें अपॉर्चुनिटीज क्या निकाल सकता हूँ, इससे पैसा कैसे बना सकता हूँ। समझ में आ रहा है? सो बैकग्राउंड में आपको ऑटो सजेशंस देने पड़ेंगे। I am, I am. Background अगर आपका सेट हो गया तो आपकी लाइफ में लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा, नंबर वन। अच्छा, क्या है, बहुत लंबी कंडीशनिंग है आपकी, बचपन से है, बड़े नेगेटिव विचार सुने हुए हैं पैसे के बारे में, कोई ट्रेनिंग नहीं हुई। मैंने 60-70 वीडियोस डाली हैं यूट्यूब के ऊपर। आप ऐसा समझ लीजिए वो MBA in money management है। फीस कितनी है?
Zero time.
zero fees है। Time देना है आपको। अगर आप अपना टाइम स्पेंड करके आप सारी वीडियोस देख लेते हैं मनी के ऊपर, तो आपका बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा, आपके जो मनी से रिलेटेड बिलीफ्स है वो चेंज हो जाएंगे और आप जल्दी से आसानी से पैसा कमा पाएंगे। वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपकी लाइफ में आएगा, है ना। मैं आपको सजेस्ट करूंगा सारी वीडियोस देखिए, बैकग्राउंड चेंज करने के लिए। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। इंडिया में बहुत गरीबी है, लोग बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं पैसे को लेके। मैं आपको इतनी वैल्यूएबल ट्रेनिंग दे रहा हूँ, लोगों के साथ जितना शेयर करेंगे उतना फ़ायदा मिलेगा। एक एक वीडियो को वॉच करो, उसके नोट्स बनाओ, उतना आपकी लाइफ में आपको फ़ायदा मिलता जाएगा। Thank you very much. Success and happiness के लेटेस्ट वीडियोस को वॉच करने के लिए Zorba The Zen channel को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।